Hello friends, welcome back to your own YouTube channel LevelUp Government Job Preparation. So friends, आज हम डिस्कस करेंगे 18 september 2020 के daily current affairs जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को फटाफट subscribe कर दो और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को और सबसे पहले डिस्कस करेंगे कल के दिए हुए जो टेस्ट थे उसके आंसर्स आज देख लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो हमने दिया था वो था India signed a statement of intent on defence tech cooperation with which country. तो दोस्तों इंडिया ने जो है, भारत ने अभी किसके साथ जो है intent on defence statement tech cooperation जो है ये साइन किया था? तो इसका सही उत्तर था दोस्तों option number A, that is United States of America, इसका राइट आंसर था। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। जो सेकंड क्वेश्चन था कि which institution gets DCGI nod to resume trials of Oxford, Oxford COVID nineteen vaccine. तो कौन से इंस्टीट्यूशन को हाल ही में डीसीजीआई जो नोड था वो मिल गया था ताकि वो अपने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के जो ट्रायल हैं उनको फिर से स्टार्ट कर सकता है। तो इसका सही उत्तर था दोस्तों option number A, that is Serum Institute of India. ठीक है, तो Serum Institute of India answer आपको याद रखने। थर्ड क्वेश्चन जो हमने दिया था वो ये था कि यूनियन गवर्नमेंट ने हाल ही में बैन किए थे export of which major vegetables. तो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा किस चीज़, कौन सी वेजिटेबल का जो था एक्सपोर्ट जो था उसको बैन किया गया था? तो इसका राइट आंसर था दोस्तों आपको ओनियन, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर था दोस्तों। तो प्याज का जो मतलब एक्सपोर्ट था वो अभी बैन किया गया था यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, तो ये आपको याद रखना है। इसका आंसर क्या था? ओनियन, प्याज। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ जो था वो था who has been appointed as the brand ambassador of Great Learning. तो ब्रांड एम्बेसडर जो थे ग्रेट लर्निंग के किन्हें अपॉइंट किया गया था? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया था आपको। तो इसका सही उत्तर था दोस्तों option number B, that is Virat Kohli. तो विराट कोहली को हाल ही में विराट ब्रांड एम्बेसडर ग्रेट लर्निंग के अपॉइंट किया गया था, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो आपको दिया गया था, the proposed orbital rail corridor will be implemented in which of the following states. तो प्रपोज जो ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर था, ठीक है, ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर, ये निम्नलिखित में से आपको बताना था कि कौन से राज्य में इसको लागू किया गया। तो इसका सही उत्तर था option number A, that is Haryana. तो इसको हरियाणा में जो है लागू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छठा जो था हमारे पास वो था the horticulture department of which state UT has launched backyard horticulture programme, जो कि कपेक्स स्कीम के अंडर आता है। तो कौन सी स्टेट या यूटी के द्वारा बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर प्रोग्राम जो था इसको लॉन्च किया गया था, बस इतना आपको याद रखना है। तो सही उत्तर था option number D, that is Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट थी इसके द्वारा बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर जो प्रोग्राम था इसको जो था वो लॉन्च किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
सेवन्थ क्वेश्चन जो आपको टेस्ट के लिए दिया गया था वो ये था, the central government has increase the scholarship amount under Pragati and Saksham scholarship schemes for student of which state UT. तो केंद्र सरकार ने दोस्तों सक्षम और प्रगति के तहत जो थे जितने भी छात्र थे, जितने भी स्टूडेंट्स थे, उनकी राशि को बढ़ाया है। तो कौन वो स्टूडेंट जो थे कौन सी स्टेट या यूटी से बिलोंग करते हैं? तो इसका सही उत्तर था दोस्तों आपका option number D, that is Jammu and Kashmir. तो इसका भी Jammu and Kashmir right answer था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो हमारा क्वेश्चन नंबर एट जो टेस्ट में दिया गया था कि अभी एस्ट्रोनॉमर थे United Kingdom based Cardiff University के, उनको फॉस्फीन मिली है किसी प्लेनेट के क्लाउड्स पे, ठीक है। तो आपको बताना है कि उस प्लेनेट का नाम क्या है। तो उस प्लेनेट को जो नाम था option number A that is Venus, जिसको बोला जाता है शुक्र ग्रह। तो शुक्र ग्रह के बादलों पे जो है दोस्तों अभी फॉस्फीन जो है वो मिली है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे चलते हैं, who has been appointed as the brand ambassador of Paytm first game. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो आपको टेस्ट में दिया गया था कि पेटीएम फर्स्ट गेम के जो ब्रांड एम्बेसडर है ये किसको अपॉइंट किया गया था। तो सही उत्तर था ऑप्शन नंबर सी आपका दोस्तों, दैट इज सचिन तेंदुलकर। तो सचिन तेंदुलकर को जो था हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था पेटीएम फर्स्ट गेम्स के। क्वेश्चन नंबर टेंथ देख लेते हैं जो आपको टेस्ट में दिया था कि which country removed Queen Elizabeth as head of the state. तो कौन से देश ने दोस्तों क्लीन क्वीन एलिजाबेथ को राज्य प्रमुख के पद से हटा दिया था? तो इसका सही उत्तर है option number A that is Barbados, right. तो बारबाडोस ने क्वीन एलिजाबेथ को पद से हटा दिया था। अभी आप देख लीजिए दोस्तों कि आपने 10 में से कितने मार्क्स जो हैं वो स्कोर किए हैं, ठीक है। अभी बढ़ते हैं अपने आज के करंट अफेयर की तरफ। आज की करंट अफेयर देखते हैं तो क्या क्या करंट अफेयर है। तो पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपको मिलेगा तो वो है who has been appointed as the brand ambassador of online poker platform nine stacks, ठीक है। तो ऑनलाइन पोकर प्लेटफॉर्म है नाइन स्टैक, उसके हाल ही में अभी ब्रांड एम्बेसडर जो है वो नियुक्त हुए हैं, तो उनका नाम आपको बताना है। तो उनका नाम है दोस्तों सुरेश रैना। तो सुरेश रैना जो है इनको हाल ही में ऑनलाइन पोकर प्लेटफॉर्म नाइन स्टैक्स के ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दूसरे पे चलते हैं, which airport awarded world's first five star anti covid award. तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा हवाई अड्डा है दुनिया का जिसको प्रथम जो है पाँच star first world star five star anti covid award जो है दिया गया है, world first five star anti covid award जिसको मिला है, उस एयरपोर्ट का जो नाम है दैट इज दोस्तों फ्यूमिकिनो एयरपोर्ट। उस एयरपोर्ट का क्या नाम है? दैट इज फ्यूमिकिनो हवाई अड्डा, ठीक है। तो ये इसका उत्तर है। तो अभी इसके देख लेते हैं पॉइंट्स क्या क्या हैं। तो पहले तो ये है कि जो फ्यूमिकिनो जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये रोम इटली में है। दूसरा कि ये पहला एयरपोर्ट बना है वर्ल्ड का जो कि सर्टिफाइड हुआ है कोविड नाइन्टीन 5 स्टार एयरपोर्ट रेटिंग से, जो कि दी गई है स्काई ट्रैक के द्वारा, जो कि एक यूके बेस्ड एयरपोर्ट और एयरलाइन रिव्यू फर्म है। पहला पॉइंट तो ये है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि ये फ्यूमिकिनो जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये कहाँ पे है, रोम इटली में है। और ये बाहर यो इंटर मतलब ये एक ऐसा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जिसको फर्स्ट एयरपोर्ट माना गया है, फर्स्ट एयरपोर्ट है यो जिसको वर्ल्ड की सर्टिफिकेशन मिली है कोविड नाइन्टीन 5 स्टार एयरपोर्ट रेटिंग की, जो कि दी गई है स्काई ट्रैक के द्वारा, जो कि एक यूके बेस्ड एयरपोर्ट और एयरलाइन रिव्यू फर्म है, ठीक है दोस्तों। चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं। Who inaugurated the fourth global Ayurvedic summit virtually? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभी रिसेंटली आयुर्वेदिक समिट हुआ था, तो ये अभी आपको बताना है कि फोर्थ आयुर्वेदिक जो समिट हुआ था इसको किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है वर्चुअली। तो इसका सही उत्तर है एम वेंकैया नायडू। तो एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया है। ये फोर्थ एडिशन का था दोस्तों ग्लोबल आयुर्वेदिक समिट, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिसेंटली अभी दोस्तों टाइटन कंपनी ने पार्टनरशिप की है किसी बैंक के साथ, ताकि वो एक कॉन्टैक्टलेस पेमेंट वॉच जो है उसको लॉन्च करेंगे, और उस वॉच का जो नाम है वो है टाइटन पे, ठीक है। वॉच का नाम क्या है, टाइटन पे है। और ये एक दोस्तों कॉन्टैक्टलेस पेमेंट वॉच है, ठीक है। ये भी आपको कॉन्टैक्टलेस पेमेंट वॉच है ये। और टाइटन कंपनी दोस्तों आपको पता है कि ये वॉचेस की कंपनी है, तो हाल ही में इसने पार्टनरशिप की है किसी बैंक के साथ, तो उस बैंक का नाम क्या है? उस बैंक का नाम है दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय स्टेट बैंक। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ हाल ही में जो टाइटन कंपनी है इसने पार्टनरशिप की है और एक कॉन्टैक्टलेस पेमेंट वॉच बनाएगी जिसका नाम है टाइटन पे। ये वॉच का नाम जो है ना ये दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये अभी टाइटन और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने मिलकर इसको बनाया है, राइट। तो ये आपको याद रखना है। अभी इसके पॉइंट देख लेते हैं। चेयरमैन की अगर मैं बात करता हूँ टाइटन कंपनी की, उनका नाम है एन मुरुगनंदम। मुरुगनंदम इन इनके चेयरमैन हैं और कंपनी को फाउंड किया गया था 1984 में। हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में। चेयरमैन की बात करता हूँ स्टेट बैंक की तो रजनीश कुमार, ठीक है, जो कि अभी हाँ चेंज हो जाएंगे अक्टूबर में। उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर जो है मुंबई महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अभी नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। When world patient safety day is observed? तो वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे कब मनाया जाता है, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये दोस्तों मनाया जाता है 17 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 17 सितंबर को ये मनाया जाता है। अब इसकी दोस्तों थीम क्या है, तो थीम यहाँ पे लिखी नहीं गई है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपको। इसकी जो थीम है दैट इज, तो क्या थीम है इसकी? Health worker safety a priority for patient safety इसकी थीम है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। चलो आप चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और जो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों वो रहेगा the organisation of economic cooperation and development, जिसको हम OECD बोलते हैं, राइट। उसने अभी एक्सपर्ट एक्सपेक्ट किया है कि भारत की जो इंडिया की जो जीडीपी है वो कितनी रहेगी अपनी 2021 में, ठीक है। तो ये यहाँ से क्वेश्चन कट गया है। तो भारत की जीडीपी कितनी रहेगी दोस्तों, तो ये आपको बताना है। अनुमान लगाया है उसने कि फाइनेंशियल ईयर 21 में भारत की जीडीपी कितनी रहेगी। तो ये किसके द्वारा अनुमान लगाया गया है? OECD, that is organisation for economic cooperation and development के द्वारा। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों 10.2%। तो ये कॉन्ट्रैक्ट माइनस सिंबल शो करता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी, मतलब ये श्रिंक करेगी, कम होगी, ठीक है। तो अभी मैं अगर बात करता हूँ इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट, OECD का जो हेडक्वार्टर है वो है पेरिस फ्रांस में। OECD फाउंड कब किया गया था? 1961 में इसको फाउंड किया गया था। OECD के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उनका नाम है Jose Angel Gurria, right. Jose Angel Gurria is the जो कि सेक्रेटरी जनरल ऑफ OECD, ठीक है दोस्तों। अभी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो आज का नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि prime minister Modi to inaugurates historic Kosi rail Mahasetu, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं हाल ही में जो है एक हिस्टोरिक कोशी रेल महासेतु है इसको इनॉग्रेट करेंगे, और ये कहाँ पे करेंगे दोस्तों, कहाँ पे ये करेंगे ये आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों बिहार। तो बिहार में ये जो प्रोजेक्ट है इसको इनॉग्रेट किया जाएगा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं उनके द्वारा, that is historic Kosi rail Mahasetu. तो बिहार के स्टैटिक पॉइंट देखते हैं क्या क्या इसके स्टैटिक पॉइंट है। पहले तो कैपिटल की बात करते हैं पटना। चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार, डिप्टी सीएम है सुशील कुमार मोदी, गवर्नर हैं फगू चौहान। उसका लिटरेसी रेट है 63.82% अकॉर्डिंग टू सेंसस ऑफ 2011। बिहार जो है लीस्ट लिटरेसी स्टेट में आता है भारत की। नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं 38। इंपॉर्टेंट रिवर्स है गंगा, कोशी, बुरकी गंडक, महानंदा, पनपन, सोन एंड कमला। नेशनल पार्क है वाल्मीकि नेशनल पार्क जो कि वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में है दोस्तों। उसके बाद फोक डांस है जहाँ के, वो है Jhumri dance, harvesting dance, Holi dance, Sohar Khilona dance, Kajri dance, Jat Jatin dance and Jhijhina dance, ठीक है। तो ये इसकी इंपॉर्टेंट डांस है, ये आपको याद रखने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट एट्थ क्वेश्चन, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि which metro launched India's first indigenous signalling technology name I A T S, that is automatic train supervision, ठीक है। तो पहली भारत की ऐसी पहली कौन सी मेट्रो बनी है जो अभी दोस्तों फर्स्ट इंडिजीनियस सिग्नलिंग टेक्नोलॉजी जिसका नाम है आई ए टी एस, जिसको हम ऑटोमेटिक ट्रेन सुपरविजन बोलते हैं, वो शुरू करेगा। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों दिल्ली मेट्रो। तो दिल्ली मेट्रो जो है ये भारत की पहली मेट्रो बनी है, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि पोथल एक वेब पोर्टल है जो कि लॉन्च किया गया है कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। तो पोथल एक वेब पोर्टल कौन सी स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों दैट इज तेलंगाना। तो तेलंगाना के द्वारा इसको पोथल को लॉन्च किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर टेंथ पे चलते हैं। हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टेंथ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि which country has granted permission to India to export hilsa fish. तो बाहर दोस्तों आपको बताना है कि कौन सी कंट्री ने अभी भारत को ये अनुमति दे दी है, परमिशन दे दी है कि वो अभी हिल्सा फिश को एक्सपोर्ट जो है वो कर सकता है। पहले हिल्सा फिश पे जो था बैन लगाया गया था, अभी उसको परमिशन दे दी गई है भारत को उस कंट्री के द्वारा कि वो हिल्सा फिश का एक्सपोर्ट कर सकता है। वो कंट्री का नाम क्या है, वो है बांग्लादेश, ठीक है। तो बांग्लादेश ने हाल ही में जो है दोस्तों परमिशन दे दी है भारत को कि वो हिल्सा फिश का जो है एक्सपोर्ट कर सकता है। अब ये हिल्सा फिश है क्या, ये जान लेते हैं। देखो जो हिल्सा फिश है इसको दोस्तों हम इलिश फिश भी बोलते हैं और ये एक एंडेमिक स्पीशीज है बांग्लादेश की, ये आपको याद रखना है। दूसरी चीज़ कि जो हिल्सा फिश है इसको डिज़ाइन किया, डेजिग्नेटेड किया गया है as the national fish of Bangladesh. तो अगर आपसे नेशनल फिश ऑफ बांग्लादेश बोला जाए तो वो भी हिल्सा फिश है। उसके बाद स्टेट जो वेस्ट बंगाल है उसने हिल्सा फिश को अपना स्टेट सिंबल जो है वो रखा है। उसके बाद दोस्तों ये जो फिश है इसको कैटेगराइज किया गया है as threatening species under IUCN red list, ठीक है। तो IUCN रेड लिस्ट के हिसाब से इसको थ्रेटनिंग स्पीसीज भी जो है कैटेगराइज किया गया है हिल्सा फिश को, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट्स याद रखने हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवंथ और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is the rank of India in World Bank's annual Human Capital Index? तो वर्ल्ड बैंक के ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में भारत की क्या रैंक रहा है दोस्तों, ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा 116। तो भारत का रैंक कितना रहा, 116। तो 116 रैंक भारत का आउट ऑफ कितना दोस्तों, 174 कंट्रीज। तो ये आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, global smart city index has been topped है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभी ग्लोबल स्मार्ट सिटी इंडेक्स जो था इसको रिलीज किया गया और इसको टॉप जो है वो दोस्तों कौन सी सिटी के द्वारा किया गया है, तो इसका सही उत्तर होगा सिंगापुर। तो सिंगापुर के द्वारा इसको टॉप जो है वो किया गया। अब इसके देख लेते हैं पॉइंट्स क्या क्या है। देखो ये स्मार्ट सिटी इंडेक्स है 2020 का, इसको रिलीज किया गया है by institute of management development, जिसको आईएमडी बोलते हैं। किसके साथ मिलके, that is Singapore university for technology and design design इन दोनों ने मिलके ये जो इंडेक्स है स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2020 का रिलीज किया। भारत की चार मेजर सिटीज़ हैं, कौन कौन सी हैं, न्यू दिल्ली है, बेंगलुरु है, मुंबई और हैदराबाद जो है, उन्होंने अपनी जो रैंकिंग है दोस्तों उनमें गिरावट पाई है, उनकी रैंकिंग जो गिरावट गिरी है, नीचे गिरी है। न्यू दिल्ली की अगर बात करूं तो उसका रैंक जो आया है दैट इज़ 86, जो कि 2020 में, और अगर पहले बात की जाए तो सिक्सटी एट्थ रैंक था न्यू दिल्ली का 2019 में, ठीक है दोस्तों। हैदराबाद की बात करूं तो एटी फिफ्थ पोजीशन पे हैदराबाद आता है, पहले वो था सिक्सटी सेवन्थ पोजीशन पे। बेंगलुरु जो है दोस्तों वो नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन पे है, तो उससे पहले 2019 में सेवेंटी नाइन्थ में था, और मुंबई जो है नाइन्टी थर्ड रैंक पे है, पहले सेवेंटी एट्थ रैंक पे था, ठीक है। तो भारत से अभी पूछा जाए कि भारत में अगर पूछा जाए कि स्मार्ट सिटी इंडेक्स में से भारत में किसने टॉप किया है, तो ये आपको दोस्तों इसका उत्तर जो है वो क्या है, इसका उत्तर जो रहेगा दोस्तों दैट इज हैदराबाद। क्या रहेगा इसका उत्तर, दैट इज हैदराबाद। अभी बढ़ते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है Which company has won the contract for construction of India's new parliamentary building? तो कौन सी कंपनी जो है जिसने अभी ये कॉन्ट्रैक्ट जीता है for the construction of India's new parliamentary building? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही उत्तर है दोस्तों दैट इज टाटा ग्रुप। तो टाटा ग्रुप ने हाल ही में ये कॉन्ट्रैक्ट जीता है कि अभी वो भारत की जो है न्यू पार्लियामेंट्री बिल्डिंग जो है वो बनाएगा। इसका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो टाटा ग्रुप को मिला है। ठीक है दोस्तों, टाटा ग्रुप के बारे में अगर बात करूँ तो इनके चेयरमैन जो इस टाइम पे प्रेजेंट चेयरमैन है उनका नाम है नाटारंजन चंद्रशेखरन। तो ये इनके प्रेजेंट चेयरमैन है। क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ चलते हैं। Name the PSU which has partner with Swift Swiss Rapid AG to bring maglev train project in India. तो कौन सा पीएसयू है जिसने अभी पार्टनरशिप की है दोस्तों स्विस रैपिड के साथ, एजी के साथ, ताकि वो मैगलीव जो है, maglev means magnetic levitation train project जो है भारत में लेके आएगा। तो इसका सही उत्तर जो होगा दोस्तों Bharat heavy electrical limited, that is BHEL. ठीक है, तो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, लिमिटेड जो है इसने अभी दोस्तों पार्टनरशिप की है स्विस रैपिड एजी के साथ। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। पंद्रहवां क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि लास्ट क्वेश्चन होता है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि S B I that is State Bank of India General Insurance ने अभी दोस्तों आई इंक्स किया है corporate agency agreement with which bank. ठीक है, तो कौन से बैंक के साथ इसने अभी corporate agency, corporate agency agreement जो है वो साइन किया है? तो सही उत्तर होगा दोस्तों दैट इज येस बैंक। तो येस बैंक के साथ अभी स्टेट बैंक के जनरल इंश्योरेंस ने कॉर्पोरेट के साथ समझौता किया है, आपको याद रखना है दोस्तों। तो अभी नेक्स्ट अभी टेस्ट की तरफ चलते हैं। ये हमारे 15 क्वेश्चन थे जो हमने डिस्कस किए। टेस्ट देख लेते हैं जो आपको देना है। ठीक है, ये हम आपको क्वेश्चंस देंगे, आंसर्स आपको बताने हैं। पहला क्वेश्चन देख लीजिए फटाफट, ग्लोबल स्मार्ट सिटी इंडेक्स को टॉप किसने किया? तो ये रहे आपके चार option, that is USA, Russia, Israel and Singapore. आपको आंसर बताना है। सेकंड क्वेश्चन देख लीजिए, name the PSU which has partner with Swiss Rapid AG to bring maglev train project in India. ठीक है, तो मैगलीव ट्रेन प्रोजेक्ट को भारत में लाने के लिए कौन से पीएसयू ने अभी जो है वो पार्टनरशिप की है? तो ये आपके चार ऑप्शन हैं, आंसर्स आपको बताने हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लीजिए फटाफट, the union government has ban the export of which major vegetable. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमने कल भी डिस्कस किया था, तो इसका आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ चलते हैं दोस्तों, State Bank of India General Insurance in corporate agency agreement with which में, कौन से बैंक के साथ अभी State Bank of General Insurance ने समझौता किया है? तो ये रहे चार ऑप्शन, आंसर्स आपको बताने हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा देख लीजिए, which state government has signed MOU with Small Industry Development Bank of India to support MSME. तो कौन अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है, स्टेट गवर्नमेंट है, इसने एमओयू साइन किया है एस आई डी बी आई, ठीक है, एस आई डी बी आई के साथ, ताकि वो एमएसएमई को सपोर्ट करे। तो ये रहे चार ऑप्शन, आपको आंसर इसका बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, Pothal web portal was launched by which state government. तो पोथल एक वेब पोर्टल है जो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई, राइट। क्वेश्चन नंबर सेवंथ की तरफ चलते हैं, The central government has increased the scholarship amount under Pragati and Saksham scholarship scheme for student of which state or UT.
तो ये चार ऑप्शन से आंसर्स आपको बताने हैं। क्वेश्चन नंबर एट देख लीजिए, which company has won the contract for construction of India's new parliamentary building. तो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग का कॉन्ट्रैक्ट जो है अभी कौन सी कंपनी ने जीता है? तो ये रहे चार ऑप्शन, आंसर आपको बताना है। लास्ट क्वेश्चन टेस्ट का देख लीजिए दोस्तों, कौन सी सिटी ने टॉप किए है ग्लोबल स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2020? तो ये चार ऑप्शंस हैं दोस्तों। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है हमारा, India was ranked at which position on the World Bank's annual human capital index. तो भारत का World Bank annual human capital index में कौन सा रैंक आया है? तो ये आपको बताना, ये चार ऑप्शंस थे। उम्मीद करता हूँ वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना है आपको और अपने दोस्तों के बीच में वीडियो को शेयर ज़रूर करना है। ठीक है दोस्तों, thanks for watching and have a nice day.